प्रॉब्लम में बोल रखा है the value of definite integral, इसकी value अपनुका अपनी कान नहीं है, तो देखते हैं इसको कैसे कर सकते हैं, तुम ट्राइ करूँ, तो integral दे रखा है, πाई बाई 4 से πाई बाई 2 dx, डिवाइड में यहां पर अपने पास है, sin x plus cos x plus 2 times root of sin x cos x and यहां पर multiply में root of sin x cos x है, तो मैं क्या करता हूँ, यहां से cos को बाहर निकाल लेता हूँ, cos को बाहर निकाल लिया, तो यह 10 x बन जाएगा, यह यहां पर plus 1 हो गया, plus 2 times, यह root of 10 x हो जाएगा है, यह लिमिट पाई बाई 4 से पाई बाई 2 है, इस केस में हमेशा अपना जो cos है, वो positive ही रहेगा, सारे cos, sin, 10, सभी positive है इस केस में, और इस चीज़ को तुम क्या लिख सकते हो, 10 x multiply by cos square x, सो यहां पर root of 10 x रह जाएगा, and cos square x का, modulus आता है, लेकिन इस केस में positive है, तो cos x ही लिख रहे है, सो पाई बाई 4 से पाई बाई 2, यह तुमारा, sec x call square dx, and यहां पर तुमारा 10 x, plus 1 plus 2 root of 10 x, multiply by root of 10 x यह आ गया, अब simple है, 10 x को यहां पर t put कर देंगे, सो जो तुमारी limit हो, 1 to infinite चली जाएगी, यह उपर dt बन जाएगा, 10 x को t square put कर रहा है, sorry, 10 x को t square put करेंगे, सो यहां पर 2 t dt put करेंगे, क्योंकि यह x का whole square dx, यहां पर 2 t dt आ जाएगा, क्योंकि अपना जो यह रूट में दे रहा है, इसलिए t square put कर रहा है, सो यह t square plus 1 plus t, वो ही simple logic, positive है यहां पर, सो यहां पर यह भी t आ जाएगा, 1 to infinity, तो इस तरीके से मैं इसको लिखूँगा, यह t से यहां पर t cancel हो जाएगा, 1 to infinity 2 dt, and divide में आपर अपने पास simple, t square plus t plus 1 आ गया, तो इसको मैं क्या कर सकता हूँ, यहां पर यह 2b है, इसके साथ 2b आएगा, यह बेसिकली 1 to infinity, 2 dt divided by t plus 1 का whole square बन जाएगा, तो यह minus 1 divided by t plus 1, from 1 to infinity, so, यह 0 and minus of minus 1 आजाएगा, जो अपना answer है, बेसिकली अगर अपन चैक करें, यह minus 1 by 2 आएगा, तो आपना बन आजाएगा इस तरीके से अपने इसको solve कर सकता है, तो अपने अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा हो तो लाइक करो, और शेयर करो, सब्सक्राब करो, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में,